हाई फ्रेंड्स वेल्कम ओन मा इट्यूब चैनल इस लेक्चर में हम जानेंगे ग्रेविटेशनल ला और इसके कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट और इसका हम इसके इंटूडक्शन मनला हिस्ट्री एंड कॉंसेप्ट पर भी डिस्कस करेंगे और कुछ इसकी आसों में और हो सकता है नाइन्थ में भी आपने कहानी सुनी हो कि न्यूटन सो रहा था सेव की नीचे और सेव गड़ गया सेव एपल तो न्यूटन ने सोचा सेव क्यों गरा उससे न्यूटन गुद्वाक्रशन की नियम की उत्पत्ति हुई ऐसा कुछ नहीं है फिलाल इ लेकिन बात में बहुत दोसो साल हम कहें इसके बाद न्यूटन की और प्यविवलती विव ट्राइशनल प्राई पर्लटा और वेखान में ने चाहे गल्ज हूँ या भवाई हो या टीचर हो कि बीच में लगता है हम देहीं बताएंगे अब कहो सर हमारे पीच में ग्रेविटेशनल फॉर्श लगता लेकिन फिर भी हम आपस में चपकते नहीं है क्यों इसका भी कुछ रीजन होगा ओक करें देहिं सब्सक्ट इसका रीजन आप जान लेंगे ओके और तो चलते हैं ब्रम्हांड में जितनी भी पार्टीकल हैं बॉडी हैं पेंड हैं इसकी लिमेंटेशन भी हैं हम वह भी बता देंगे ओके चलते हैं अपने कॉंसर्प्ट की ओर ब्रम्हांड में युनिवर्स में जितनी बॉडीज हैं एक दूसी को अट्रेक्ट करती हैं एक बॉडी दूसी बॉडी पर जतना फोर्ष लगाएगी दूसी बॉडी भी पहली बॉडीज पर उतना ही फोर्ष लगाएगी जो आपने साज न्यूतन का थर जो थर लाथा उसमे जाना भी होगा action reaction force एक वस्तु दूसीय वस्तु पर जितना force लगाती है दूसीय वस्तु भी पहले वस्तु पर उतना भी force लगाती है और जो दो particles या दो bodies के बीच में जो force लगता है वो कितना फोर्स लगता है वह हम इसमें जानेंगे आंगे सबसे पहले हम इसका definition है वो जान लेंगे कि नहीं भी दो पार्टिकल्स या दो बॉडी की बीच में जो फोर्स लग रहा है एक पार्टिकल्स हमने इधर ले लिया एक पार्टिकल इधर है M2 इनके center से और इस center की बीच की जो distance है वो small r है जो इन दोनों पार्टिकल्स की बीच में फोर्स काम कर रहा है लग जे पार्टिकल्स इस पार्टिकल्स को अपनी और अट्रेक्टिव कर रहा है M1 मास के कारण M2 पर लगने वाला फोर्स कितना होगा F21 और M2 जो मास है वो M1 पर फोर्स लगाएगा अपनी और अट्रेक्टिव करेगा कितना फोर्स लगेगा F12 तो M1 और M2 तो पार्टिकल्स से इनकी बीच की डिस्टेंस आ है इन पर कितना फोर्स लग रहा ग्रेविटेशनल फोर्स तो इनकी बीच में जो लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स होता है M1 मास और M2 मास मरलब दौनों पार्टिकल्स के मास के प्रोड़क्ट के प्रोपोर्शनल होता है और दौनों बाडिच की सेंटर जो वीच की डिस्टेंस होती है उसकी स्कॉार के इनवर्शली इनवर्शली प्रोपोर्शनल होता है स्कॉार ओप डिस्टेंस बिज्वीन देम उन दौनों कड़ों की बीच की दूरी के वार के कैसा होता प्रितकान उपाती जो इस फोर्स की डारेक्शन होती है यह हमेशा क्या जो दौनों पार्टिकल्स को या दौनों बाडीज को मिला मिलाने वाली रेखा के कैसी होती है अंडेस होती है एसा नहीं है कि मान लो एक पार्टिकल एक अधार है यह हमेशा एक दूसरी को जो हम बीच मिलाने वाली रेखा है इसकी अंडेस अट्रेक्शन करेंगे ना कि ऐसे करें ना कि ऐसे करें इसा नहीं हमेशा इसलिए जो इसक विंदू की और लगता है और उस विंदू से जिस पार्टिकल पर इसकी बीच की डिस्टेंस पर भी डेपेंड करता है तो दो पार्टिकल्स की मिलाने वाली रेखा पर दिसकी प्रणी होता है तो हमने अभी बताया कि दौनों पार्टिकल के बीच जो लगने वाला gravitational force है दौनों पार्टिकल के mass के product के कैसे होता है proportional होता है और दौनों पार्टिकल के जो बीच की distance है उसके square के reciprocal होता है equation first कहतो equation second इन दौनों को मिला के लिख देंगे कि तो कितना जाएगा proportional M1 into M2 upon R square जो proportional का sign हटाएँगे एक एदर हम constant लगा देंगे तो आजाएगा F equal G M1 into M2 upon R square तो हम जो ग्रेविटेशनल फोर्स है जी एक constant है तो जी एक constant इसको हम क्या बोलते हैं gravitational constant गुत्वा कशन नीतां gravitational constant हम इस gravitational constant को बहुत जाखे लखा रहा था जी universal constant universal साब तक नीतां gravitational constant आपने देखा होगा जी gravitational कहीं लखा रहा था universal इसको universal gravitational constant क्यों कहते हैं इसका भी कुछ रीजन होगा जो जी की value होती है वो 6,7 into 10 to the power minus 11 newton into meter square per kilogram square इसकी value होती जी की value ओके तो जी की value तो यह होती है ओके तो जी की value जे आप universe में किसी भी स्थान पर जी की value एक सी रहती है चेंज नहीं होती है जे ना तो temperature पर depend करती है not depend ना जे temperature पर depend करती है कि temperature कैसा है सर्दी पर रही या गर्मी पर रही उससे कोई effect नहीं परता इस gravitational constant पर ना particles की nature पर depend करता है कि particles बड़ा है या छोटा है ओके gravitational यह constant उसकी value fix रहेगी ना medium पर depend करेगा या आपका medium water है air है या vacuum है तो इसलिए इसको universal gravitational constant कहा जाता है और हम इसको बैक्टर फॉर्म में जानेंगे इसका वैक्टर फॉर्म क्या होता है आंगे हम इसके कुछ facts जान लेते हैं important जो हमने आपको सुर्वात में hints में बता दिया था कि सबसे पहले चाचा करते हैं क्या है centripetal force क्या है centripetal force क्यों है क्योंकि जो centripetal force होता हमेंसा एक fixed point की और या उसे दूर लगता है और उस fixed point से जो पार्टीकल है उसकी वीच की distance पर depend करता है centripetal force इसलिए क्योंकि हम दो bodies होती है okay इन दौनों bodies के center की जो वीच की distance होती है जो इनको मिलाने वाली देखा होती है जो force की direction होती है इनके along होती है इसलिए इसको क्या बोलते है centripetal force कहते है कि सेंट्रीपिटल force आप जानते हैं क्या होता एक वेक्टर एकक्वल क्या पॉन में आर स्कॉर और यह क्या है centripetal force या इस प्रकार से भी एक वेक्टर एफ और और यह हमेशा एक दूसरा प्वांट यह हमेशा आट्रेक्टिव होता है कैसा होता है अट्रेक्टिव होता है यह हमेशा दो बॉडिज के बीच के attraction होता है इसने की रपल्सन होता हो attraction यह attraction नेचर का होता है इसलिए क की वैल्यू क्या हो जाती है नेगेट यह के centripetal force में आपने प्रिवियस लेक्चर में सेंट्रिपिटल फोर्स पर बेडियो लेक्चर अपडेट का दिया है अपलोर जो आपको आई बेटन पर लेंक मिल जाएगी हो तो यदि के की वैल्यू नेगेटव होती है तो कितना हो जाता है वाइनस के अपन में आर एसक्वार आर के अपन तो यह अट्रेक्शन नेचर का होता है यह हमेशा दो बॉडिज को क्या करता है मालो एक बॉडिज यह है एम एक एम टू है जिसको अट्रेक्शन करेगा जिसको अट्रेक्टिव करेगा तो यह कैसी है अट्रेक्शन नेचर है अब जानेंगे third point third point में जे जे किसी भी medium पर depend नहीं करता है कि medium कैसा है OK force gravitational force is independent of medium medium पर depend नहीं करता है OK चाहए आप jal में रहें या थल में रहें कहें भी रहें मैंन लो आप बीच में पर व्राइव तो अतना ही लगेगा आपके अगर рук कौन हम अधर आपकी डेस्टेंस टू मीटर ले रहे हैं दो मीटर आप चाहें जल में दो मीटर ले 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 तो ग्रेविटेशनल फोर्स उतना ही लगेगा ओके इसलिए मेडियम पर नहीं करता है और फोर्स जो आपने पड़ा भी होगा गिर न्यूटन का जो थाड़ ला होता है एक्सां अपने जो आमने पहले बता दिया जी बाड़ी यह फोर्फ लग रहा था एम वन बॉडी ऑ एम डू बाड़ी को फोर्फ लगाती थी कि एप टूवन वेक्ड़ और इम डू बॉड है वह मद पर कितना फोर्फ लगा दिया मुन मैं इसको लिखते कैसे हैं तर दे यह सा कैसी होती है कि क्यों आप हमने कहा में पर एम टू की कारण लगने वाला बाद तो पर किसकी पीछे आया वन किसकी कारण टू की कारण जे एफ़न टू का मतलब टू पर वन की कारण तो एफ़न के यह दौना की आप एकवर्गों की कारण टू पर लगने वाल बाद इस प्रकार से मिलिखे लेते हैं हो कि तो जी दोनों फोर्स कैसी आपूजिट डारेक्शन में कैसे हैं अपोजिट्ट डारेक्शन में है लेकर एकवल है ओके तो एक्षक वन वेक्टर और एकवर्ड reaction force यह क्या किरिया प्रिति किरिया वल है पहली वस्तु दूसरी वस्तु पर जतना वल लगाएगी दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर उतना ही फोर्स लगाएगी तो यह magnitude में तो अक्कल होते हैं लेकिन direction में कैसे होते हैं अब हम जानेंगे इसके कुछ limitation इसका वेक्टर फ होन ठिसका वेक्टर फॉंग क्या होता है एक स्भेक्टर अब स्ट्रोइजब काउन होता है वह माइनस जी मोन इंटु एम ढब मेंorang स्ट्र को और प्रोगेर होती है हमने अभी बतायाaden डोग डिकल शोता है ऑब थीग्शन scree town यह क्या होता है इस प्रकास से एसको कि करते हैं और ग्रेइस का हता होता हुता हा होता होता तो के की बेलू नेगे तहें टेर्व होती के वी कोंस्टेंट-क whats a मास प्रियु ओंगे और डीशन प्रोदा होगा आता ही हमने बाद लेक्टर फॉक बता दिया अब हम चलते हैंसके कुछ hoता होता है ये केवाल प्वांट मासेस के लिए बैलेड होता है बैलेड फोर प्वांट मासेस ओके ये केवाल बिंदू आवेसों सुरी दिर्मानों के लिए बैलेड होता है अब आप कहो कि सूर, सन और आर्थ में भी ग्रिविटिशनल फोर्ष लग रहा इस्टार इस्टार्स में ग्रिविटिशनल फोर्ष लग रहा सर ऐसा क्यों हमने तो कहा प्वांट मासिस के लिए है ऐसा हुद ऐसा आप सोच रहे हैं इसका भी आपको समाधहन बता रहे जैसे मालों दो स्टार हैं उनकी बीच में लेकिन दौनों तारे इतने डिस्टेंस पर हैं कि वह एक दूसरी को कैसे नजारते हैं सुख्च जब जैसे आप देख्ते होगे आपसे दूर बहुत दूर एक वस्टो रखी तो आपको कैसी दखाएगी बिंदू आकार की प्वांट आकार इनकी तो जब प्वांट चार्ज की तरह आप काम करेंगा तो फ्वांट मास्स के लिए कैसी यह बैलेट तो उन दोना इस कब लगेगा जब उनकी डिस्टेंस बहुत जादा हो जाएगी तो बहुत दोनों बॉड़ी पॉइंट की तरह देखने लगेंगी तो उन पर कौन सा फोर्ष लगेगा गिरेविटेशनल फोर्ष लगेगा जैसे एक मैंने कहा था मैं आपको बात में कुश्चन बताऊंगा आप क्लास में बैठें तो आप आपके वीच भी ग्रेविटेशनल फोर्ष लग रहा है फिर भी आप आपस में चपकते नहीं है इसका क्या रेजन है जो ग्रेविटेशनल फोर्ष होता है जी एक पॉल M1 इं स्टेंट की वैलू है 6.67 इंटू 10 तू दी पावर माइनस का 11 न्यूटन इंटू मीटर स्कॉर प्रती केजी स्कॉर होता है आप जे समझेगा कि जो फोर्ष होगा वो कितना होगा 6.67 इंटू 10 तू दी पावर माइनस 11 इंटू 100 इंटू 100 अपको मैं मालो आपकी क्लास में तो आप इसको कैल्कुलेट करोगे तो कितना आएगा 6.67 इंटू 10 इंटू 10 कितना आजाएगा 7 अब जे आप बताएए आपके दौनों की बीच में जो क्लास में हैं उनकी बीच में फोर्ष कितना लग रहा है 10 की पावर माइनस में हैं माइनस माइनस को मुलत समत्यों पॉ बीच में ग्रेविटेशनल फोर्ष लगता है लेकर हाँ भावनाव का लगता है जैसे अगर हम बॉडी जैसे हम सन और अर्थ की बात करें इनकी बीच में ग्रेविटेशनल फोर्ष लगता है आप कोई भी गलैक्सी में स्टार हैं प्लेनेट्स हैं सैटेलाइट हैं आप कि सेगी बात करें जो सन और अर्थ का मास होता है जे पहुंच जाते हैं जब टैन्टूदी का फोर्स की रहने पहुंच जाएंगे तो इसका जो फोर्स होगा वो कितना हो जाएगा अब जो प्लस की पॉजिटिब में आएगी तो ग्रेविटेशनल फोर्स की बैलू कैसी होगी अब नेगलेजेबल नहीं है बहुत जादा है तो इनकी बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है आपस में बन ही रहते हैं मतलब बन ही रहने का मलब एक दूसरी को अट्रेक्शन करते हैं जैसे अब अर्थ सन के राउंड रेवाल्व कर रहा ही तो ग्रेविटेशनल फ है आपने इसका महत्यासा तो नहीं देखा कि हमारे बीच में लग रहा हो ग्रेविटेशनल फूल लगता तो अलेकिन पता नहीं चलता है जिसको हम इसका ध्यन करते हैं हैं बहुत जब भारी वस्तुती जैसे गलेक्सी में स्टार हैं सन हैं सैटेलाइट हैं इनका हम इनमें में जादा कम यूज होता है इस प्रकास से मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह टॉपिक समझ में आ गया होगा यहां वास्तों में आ गया तो वेडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब भी कर लें नई वेडियो के नॉटिफेशन के लिए नेक्ट वेडियो आपके लि लेकर आएंगे धन्नवाद